लोकतंत्र को कैसे बचाया जा रहा है? अनुराग भदौरिया जी, आज मैं आपसे पूछना चाहती हूं, जब Dayanidhi Maran या रेवंत रेड्डी कहते हैं कि यूपी और bihar के जो लोग हैं वो गौमूत्र राज्यों से आते हैं और वो टॉयलेट साफ करने जैसे योग्य हैं, हालांकि मैं नहीं समझती कि टॉयलेट साफ करना कोई बुरी बात है, कोई बुरा काम है, लेकिन इस तरह से यूपी और bihar के लोगों के बारे में कहना, क्या ये लोकतंत्र को बचाना है? अनुराग भदौरिया जी, आज मैं आपसे जानना चाहती हूं कि ये जो आपके अलायंस पार्टनर हैं, Dayanidhi Maran हो, रेवंत रेड्डी हो, ये आपकी गाड़ी आगे बढ़ाएंगे या डुबो देंगे?
देश के लोकतंत्र को बचाने की जिम्मेदारी तो सरकार की सबसे बड़ी होती है। विपक्ष की आवाज को तो सरकार ही दबा रही है। भाई पार्लियामेंट के अंदर में अपमान किसका हुआ? देश की जनता का हुआ। 146 सांसद जो विभिन्न विभिन्न प्रदेशों से, विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों से चुन के आते हैं, अपनी जनता की आवाज उठाते हैं। उनकी जनता की आवाज को उठाने से रोका गया, उनकी आवाज बंद की गई। तो क्या विपक्ष की, विपक्ष को, को रोक, बोलने से नहीं रोका गया? विपक्ष को नहीं रोका गया, जनता को बोलने से रोका गया। यह संविधान का अपमान था, लोकतंत्र का अपमान था। और मुझे लगता है लोकतंत्र का गला घोटने वाली बात है कि आप जनता का अपमान कर रहे हो, क्योंकि जनता की आवाज संसद में नहीं उठेगी तो उनको अधिकार कैसे मिलेगा? क्योंकि सत्ता पक्ष तो अपनी बात करेगी, अपने अधिकारों की बात करेगी, लेकिन जनता की बात कौन करेगा? विपक्ष। क्योंकि विपक्ष लोकतंत्र में इसलिए होता है क्योंकि वो जनता की आवाज उठाए, क्योंकि वो आत्मा होती है। विपक्ष पार्लियामेंट की आत्मा होती है। आपने पार्लियामेंट की आत्मा को मारने की कोशिश की है, आपने पार्लियामेंट की आत्मा को दबाने की कोशिश की है। क्या इसको जनता भूल जाएगी? इससे बड़ा अपमान, इस अपमान को छुपाने के लिए भारतीय जनता पार्टी तरह तरह की बातें तो कर रही है, लेकिन इसमें बात नहीं कर रही है कि जो सांसद वहां मौजूद नहीं था उसका भी निलंबन हो गया। सोचिए आप। और जो जिसके पास से भाई भारतीय जनता पार्टी के संसद के पास से एक एमपी साहब ने पास बनाया, वो अंदर घुसे, जिन्होंने उनको पकड़ा वो संसद से बाहर, और जिन्होंने पास देके घुसवाया वो पार्लियामेंट के अंदर। सोचो ये कैसा लोकतंत्र है? क्या बाबा साहब को आज तकलीफ नहीं हो रही होगी कि उन्होंने संविधान बनाया था? क्या महात्मा गांधी जी आज होते तो क्या कहते वो? कैसा इस तरह का माहौल तो कभी देखा नहीं गया कि आपने विपक्ष की आवाज को दबा दिया। और 146, मुझे लगता है आपकी पत्रकारिता में 30 साल की, 35 साल की पत्रकारिता में आपने पहली बार देखा होगा कि 135 सांसदों का निलंबन हुआ। आपने भी इसके पहले नहीं देखा होगा। इसलिए आपको भी आवाज उठानी चाहिए मेरे साथ कि मेरी पत्रकारिता रहते हुए, मैं पत्रकार हूं और जिम्मेदार पत्रकार हूं, इतने सालों से पत्रकारिता कर रही हूं, आज तक मेरे सामने ऐसा नहीं हुआ, अब हुआ है तो मैं आवाज उठाती हूं कि गलत है। आप भी मेरे साथ आवाज उठाइए, ये ठीक नहीं है संविधान के लोकतंत्र के लिए, क्योंकि इस पे बोलने को कोई तैयार नहीं होता है, क्योंकि यही यही एमपी है जो पार्लियामेंट में आवाज उठाएंगे, महंगाई की, बेरोजगारी की, किसान की, महिला समस्या की आवाज उठाएंगे ना।
अनुराग भदौरिया जी, अनुराग भदौरिया जी, मुझे पाठ पढ़ाने के लिए, मेरे टीचर बनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आप मार्गदर्शन कर रहे हैं मेरा। लेकिन मैं अजय आलोक जी से पूछूंगी। अजय आलोक जी, अब विपक्ष के पास एक ही तरीका है अपनी आवाज और जनता की आवाज उठाने के लिए, वो है Mimicry. क्योंकि अनुराग भदौरिया जी कह रहे हैं कि जनता की आवाज हमें उठानी है और kalyanbanerjee mimicry से बाज नहीं आ रहे हैं, तो मुझे लगता है।
कि मिमिक्री के अलावा अब इनके पास और कोई साधन नहीं है अपना आवाज, अपनी आवाज उठाने के लिए। अब इस पर आप क्या कहेंगे?
कबीर का एक दोहा है, जाको प्रभु दारुण दुख दीना, ता की मति पहले हर लीना। जब इनकी मति हर ली गई है, क्योंकि इनको दारुण दुख मिला हुआ है ना, ऐसा दुख है जिसका निवारण नहीं। भाई चुनाव में जीत नहीं सकते हो, इसका दुख है तो हम क्या करें? लेकिन क्या इसके चलते माननीय उपसभापति महोदय चेयरमैन साहब की Vice President ऑफ इंडिया दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक पद की Mimicry करेंगे और उसको कहेंगे कि मेरा मौलिक अधिकार है। बहुत बढ़िया, देश की जनता सुन रही है, बंगाल की जनता भी सुन रही है। और तो और सोने पे सुहागा लीजिए, अनुराग भदौरिया से आपने पूछा uttar pradesh और बिहार के लोग टॉयलेट साफ करने जाते हैं, सड़कें बनाने जाते हैं, वो विपक्ष पे चले गए। अखिलेश लगता है मिलने गए थे स्टालिन से आज से चार महीना पहले, जब पेपर ऊपर छपा था, लगता है कि स्टालिन के <laughs> करके आए थे ब्रश लगा के, इसीलिए लगता है बुरा नहीं माना होगा, क्योंकि आदत हो गई है ना इन लोग को स्टालिन स्टालिन करने की।
ये किस तरह की भाषा का है?
कांग्रेस को तो आदत ही है, क्योंकि DMK साथ में नहीं रहेगी तो कांग्रेस को तो एक भी सीट नहीं मिलेगा।
ये ये भाषा ठीक नहीं है। नाविका जी, इस भाषा पे मैं ऑब्जेक्शन करता हूं। ऐसी डिबेट करेंगे तो भाई मैं डिबेट नहीं कर पाऊंगा।
लेकिन इसके मतलब ये नहीं कि uttar pradesh और बिहार के लोगों की अस्मिता पर चोट करिए, खुद जाके करना है करो।
इस तरह की इस तरह की हरकत अगर होगी डिबेट में तो नाविका जी नहीं कर पाऊंगा। इस ऐसी भाषा शैली का इस्तेमाल होगा।
uttar pradesh और बिहार के लोगों को टॉयलेट साफ करने के लिए बोलने और उसका जवाब देने की हिम्मत नहीं है आपकी, आपको जवाब देने की हिम्मत नहीं है।
ये किस तरह भाषा शैली का इस्तेमाल कर रहे हो आप? अरे अकल नहीं बात करने की, किस तरह की बातें कर रहे हो? डिबेट करो ना, हम अभी आएंगे डिबेट में और कुछ बोलेंगे। किस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हो?
ये नहीं है बोलने की हिम्मत, ये नहीं है बोलने की हिम्मत कि उसने बोला तो गलत किया, नौटंकी करते हैं।
व्यक्तिगत हमला करते हो। हमने आपके नेताओं पे तो कुछ नहीं बोलना बोला हमने अब तक। हम इसलिए आपके नेताओं पे अभी नहीं बोल रहे क्योंकि हम लोकतंत्र का सम्मान करते हैं, संविधान पे बैठे लोगों का सम्मान करते हैं।
जाके टॉयलेट साफ कीजिए आप लोग, बाकी INDIA Alliance के लोग। एक कांग्रेस राहुल गांधी चुप क्यों है?
आप एक पूर्व मुख्यमंत्री के बारे में, एक, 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 पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के बारे में क्या बोल रहे हो आप?
चुप क्यों है राहुल गांधी? जवाब क्यों नहीं आया अभी तक सोनिया गांधी से?
ये नहीं, ये भाषा शैली है।
अरे उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग जानते हैं कितने होते हैं?
शर्म आनी चाहिए आपको, पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। कैसी भाषा शैली का आप इस्तेमाल करते हैं भाई?
पचास करोड़, पचास करोड़ लोग हैं, पचास करोड़ लोग
ये भारतीय जनता पार्टी कौन से संस्कृति और संस्कार दिए जा रहे हैं?
चलिए
टॉयलेट साफ करने जाते हैं
ये संस्कृत संस्कार आपके हैं
अनुराग जी, अनुराग जी
और उसके लिए आपको शब्द नहीं
हिंदुस्तान के अंदर में? ऐसी
कम से कम आपने
निकलते हैं।
भाषा शैली का इस्तेमाल करोगे आप?
ऑब्जेक्शन तो किया।
हाँ?
शर्म आनी चाहिए आपको।
अरे दोगलेपन की हद होती है।
आप अजय आलोक जी अगर कुछ कहते हैं तो ऑब्जेक्शन करते हैं, Dayanidhi Maran जी, रेवंत रेड्डी जी वही बात कहते हैं, आप ऑब्जेक्शन नहीं करते।
नहीं नहीं, आप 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 ऐसी डिबेट मत कराइए। मैं ऐसी डिबेट के मैं भागीदार नहीं, नहीं ऐसी डिबेट में भागीदार नहीं बन सकता नाविका जी। मैं साफ शब्दों पे बोल रहा हूं, मैं ऐसी डिबेट से वॉकआउट कर जाऊंगा जिस डिबेट में भाषा की मर्यादा नहीं होगी, व्यक्तिगत भाषा की मर्यादा नहीं होगी।
अब ये, ये कौन सी क्रिया है मेरे समझ में नहीं आती, लेकिन आचार्य जी मेरे साथ यहां स्टूडियो में हैं। आचार्य जी, मैं आपसे पूछना चाहती हूं, मुद्दा ये है कि Mimicry, Mimicry पर अगर बहस चल रही है, अनुराग जी, अनुराग जी, अनुराग जी, श्वास अंदर लीजिए, अंदर लीजिए, अभी छोड़िए मत, तब तक मैं आचार्य जी से एक सवाल पूछ लूं।
ये व्यक्तिगत भाषा की मर्यादा तोड़ी गई है, ये व्यक्तिगत भाषा की मर्यादा तोड़ी गई है। मैंने उनके नेताओं को नहीं बोला कौन टॉयलेट साफ करेगा कौन नहीं करेगा। इस तरह भाषा की मर्यादा होगी नहीं। नहीं नाविका जी, नाविका जी, या तो आप या तो bjp के ऐसे प्रवक्ताओं को बुलाइए जिनकी भाषा शैली ठीक हो, जिनको कम से कम हिंदुस्तान की संस्कृति संस्कार का बारे में पता हो। हमने अपनी बात शालीनता से रखी, आप भी अपनी बात शालीनता से रखिए।
अभी शुरू किया है, अभी और बोलूंगा, सुनते जाइए।
हमने किसी के बारे में गलत नहीं बोला, आप क्यों गलत सलत बोल रहे हो भाई?
अभी आपको बिल्कुल, बिल्कुल, आपको बिल्कुल सामने नंगा करके दिखाऊंगा जनता को कि आपकी असलियत क्या है और चरित्र क्या है आप लोग का।
क्यों भाई? नहीं नहीं, व्यक्तिगत हमला करोगे तो
क्या तमीज है अजय आलोक जी?
आप लोग का चरित्र क्या
करारा जवाब मिलेगा, फिर आप फिर
नहीं
है ये जनता को दिखाना
एफआईआर
अजय आलोक जी, आप
जरूरी है।
करते घूमते रहना।
शब्दों की
आपको
फिर
मर्यादा रखिए।
अच्छा,
कोई गाली देगा राम करे पूरे
आप एफआईआर भी तो दौड़ पड़ते हो bjp के
व्यक्तिगत हमला
प्रदेश
नेता लोग।
करोगे तो
अगर
को गाली दे,
करारा जवाब मिलेगा, पूरे uttar pradesh और बिहार की जनता के बारे में कहोगे तो हम ताली बजाएंगे, हम कुछ नहीं कहेंगे, जो कहता है कहता रहे।
हम कुछ बोले तो एफआईआर लेके घूमोगे, अभी अभी एफआईआर करने लगोगे।
ले अनुराग भदौरिया जी, आज, आज आपका चाल चरित्र सब खुल गया है।
अभी तो मैंने बोला ही नहीं है।
मैं आज।